ये आकाशवाणी है।
एक सतत विकास की कहानी कहे जिंदगी एक सतत विकास की कहानी कहे जिंदगी सिर्फ चले ही नहीं चलती भी रहे जिंदगी सिर्फ चले ही नहीं प्रगति पथ पर चले जिंदगी एक सतत विकास की कहानी कहे जिंदगी।
चलती रहे ज़िंदगी। प्रस्तुत है आकाशवाणी और विज्ञान प्रसार के संयुक्त प्रयास से तैयार सतत विकास की आपदाओं की समझ और प्रबंधन पर आधारित विज्ञान धारावाहिक चलती रहे ज़िंदगी की सोलहवीं कड़ी श्रोताओं के पत्रों पर आधारित।
नमस्कार। विज्ञान धारावाहिक चलती रहे ज़िंदगी के इस इंटरएक्टिव कड़ी में आप सबका स्वागत है। हमारी पंद्रह कड़ियाँ प्रसारित हो चुकी है और हर कड़ियों में पूछे गए प्रश्नों का जवाब बहुत सारे पत्रों के माध्यम से हमें मिलता रहा है। इस कड़ी के अंत में हम श्रोताओं के पत्रों को शामिल करेंगे और उनका हम विस्तृत वर्णन करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं विशेषज्ञ के तौर पर डॉक्टर प्रदीप्तो घोष, वर्तमान में TERI the energy resource institute में डिस्टिंग्विश्ड फेलो हैं और भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय में ये सचिव के पद पर रहे हैं। सर, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
धन्यवाद।
हमारे साथ विज्ञान प्रसार से जुड़े वहाँ के निदेशक डॉक्टर आर गोपीचंद्र हैं और इस सीरियल के कोऑर्डिनेटर और वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर वीरेंद्र कुमार त्यागी जी हैं। आप सबका भी हमारे स्टूडियो में स्वागत है धारावाहिक की इस कड़ी में। डॉक्टर त्यागी, पहले आपके माध्यम से हम बताना चाहेंगे सुनने वालों को कि हम जब ये कड़ियाँ हमारी अभी बीच में है, बावन एपिसोड का है और ये सोलहवीं कड़ी का प्रसारण होगा। आपके माध्यम से हम ये बताना चाहेंगे कि जो हमारी अवधारणा थी धारावाहिकों की, क्योंकि हम इस समय इससे पहले भी कई धारावाहिकों का प्रसारण कर चुके हैं, चाहे परमाणु से सितारों तक रहा हो, चाहे मैजिक ऑफ़ नंबर्स था, अंकों के खिलाड़ी जो कि मैथमेटिक्स की गणनाओं पर आधारित और वैज्ञानिकों पर आधारित था। ये जो वर्तमान में हमारा धारावाहिक है, इसके बारे में आप क्या विशेष बात बताना चाहेंगे?
हमने पहले भी इस बारे में बात की थी कि जो विकास की परिभाषा हम देते हैं, उसमें उसका परिप्रेक्ष्य जो है वो बदलना होगा, क्योंकि हमें लगता है कि जो हमारी विकास की परिभाषा थी, उसके अनुसार हमने देखते हैं कि हमारा जो पर्यावरण है, हमारा जो आसपास का वातावरण है, वो काफ़ी खराब हुआ। और ये भारत में नहीं, पूरे देश में है। और ये पूरा एक बिगड़ता पर्यावरण, हमारे जो प्राकृतिक जो स्रोत है, उनकी बिगड़ती हालत और ऐसी अवस्था आ गई कि जो जैव विविधता है उसका बहुत ही नुकसान दिन प्रतिदिन होता जा रहा है। तो एक ये बात थी कि क्या अगर हमारा विकास की जो परिभाषा है या विकास का जो मॉडल है, अगर हम उसी हिसाब से अभी भी चलेंगे तो मुझे लगता है कि वो ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला, क्योंकि पृथ्वी पर हालात ऐसे हो जाएँगे कि जीवन जो है थोड़ा कठिन हो जाएगा। तो ये कहें कि हमारा जो यूनाइटेड नेशन है, जिसमें कि भारत भी उसका एक सदस्य है, तो ये बात हुई जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के विकास की एक परिकल्पना करी गई और जिसमें जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है, जो उसमें से कुछ ऐसे मुद्दे थे कि हमारा जो एनर्जी खासकर जो ऊर्जा का है, क्योंकि ऊर्जा अभी हमारा कार्बन आधारित है, तो बहुत सारा हमारा जो पर्यावरण का जो नुकसान है वो एक कारण उसमें हमारे ऊर्जा का है। दूसरा ये है कि फिर पानी की समस्या है और तीसरा जो हम कहें कि हमारे जो प्राकृतिक संसाधन है उनको कैसे रख रखाव किया जाए और भविष्य में क्या संभावनाएँ उभरती हैं। तो ये जो विषय थे जिनको कि एक ये सोचा गया था कि एक विज्ञान और प्रौद्योगिकी की सहायता से एक विकास को नजरिए से देखा जाए और जिसमें कि जो अभी तक हम देखते आए थे उससे थोड़ा ये अलग हटके हम देखें, क्योंकि इसमें ये पहली बार ऐसा हुआ है कि इसको एक जो विकास है उसको तीन पैरामीटर पर देखा जाएगा, जिसमें कि पर्यावरण है और आर्थिक विकास तो है ही है और उसका जो सामाजिक जो प्रभाव है वो क्या होगा। तो इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए, और क्योंकि ये बात बिल्कुल सही है कि अगर हमारे श्रोता यानी कि हम सब अगर इस बात को पहले हमारी समझ नहीं होगी तो जो हमारी सरकार ने जो नीतियाँ बनाई हैं उसमें हमारी भागीदारी कैसे होगी, तो उस भागीदारी को, सभी नागरिकों की भागीदारी को किस तरीके से हम इंश्योर करें, तो उसके लिए यह है कि हम सब एक ही मानसिक स्तर पर एक ही जैसा सब सोचें। तो वो अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए ये भारत सरकार ने जो विज्ञान प्रसार, जिसका कि उद्देश्य विज्ञान लोकप्रियकरण है, इसलिए ये सीरियल का जो है निर्माण किया गया।
डॉक्टर प्रदीप्तो घोष, आप टेरी से जुड़े हुए हैं, जो कि एनर्जी रिसोर्स की एक जानी मानी संस्था है। जब हम ऊर्जा उत्पादन की, ऊर्जा की आवश्यकता की, ऊर्जा उत्पादन के दौरान जो पर्यावरण को नुकसान होता है, क्योंकि हम लोग सतत विकास की बात कर रहे हैं, हमारा ये धारावाहिक जो है सतत विकास के प्रबंधन और उसके सभी पहलुओं को लेकर के है, तो ऊर्जा उत्पादन, ऊर्जा के उपयोग और जो लक्ष्य है सतत विकास के लिए, उसके बारे में आप हमारे लोगों को, श्रोताओं को कुछ बताइए।
ऐसे है, ऊर्जा तो कई तरीके का है। एक तो जिसको फॉसिल फ्यूल्स जैसे कि कोयला, पेट्रोलियम तेल, नेचुरल गैस, ये तो इसको कहलाते हैं फॉसिल फ्यूल्स। जब ये प्रयोग होते हैं तो इनसे प्रदूषण की पैदाइश होती है और ये प्रदूषण भी कई तरीके का है। एक तरीके का है जो कार्बन डाइऑक्साइड कहलाते हैं और ये जब वायुमंडल में जब ये फैल जाता है तो फिर सारी दुनिया में फैल के फिर ये ग्लोबल वार्मिंग का इसके ये असर असर होता है ग्लोबल वार्मिंग का। दूसरे और तरीके के जो प्रदूषण निकलते हैं जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, पार्टिकुलेट्स यानी कि धुआँ, उससे ऐसे है कि वो तो लोकल या रीजनल बेस पे उनकी प्रभाव होती है और उनसे सेहत पर बुरा असर होता है। और ये कुछ तो वेजिटेशन पर भी बुरा असर होता है, एग्रीकल्चरल क्रॉप्स हैं उनके उत्पादन कम हो जाती है। फिर और एसेट्स हैं जैसे कि हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स वगैरह हैं, उन पर ये डैमेज हो जाती है, डिसफिगर हो जाती है। तो ये तो कई तरीके के हानि होती है। दूसरे तरीके के जो ऊर्जा है इनको क्लीन एनर्जीज कहलाते हैं। क्लीन एनर्जीज के माने रिन्यूएबल एनर्जी, जैसे कि जैसे कि वायु से जो जुड़ित हैं, सूर्य से जो जुड़ित हैं, या मतलब पानी से जो जुड़ित हैं, इनके जो पर्यावरण पर असर है वो कम है। तो ये ग्लोबल वार्मिंग का जो एक और न्यूक्लियर भी है इनमें, क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल वार्मिंग, इनको रोकने के लिए ये उचित है कि हम फॉसिल फ्यूल्स के बजाय हम ये क्लीन फ्यूल्स का प्रयोग करें। और इस ट्रांजिशन को ये मिटिगेशन कहलाती है। और इस ट्रांजिशन से मतलब जो सारे जो क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट्स हैं ज्यादातर से ये इस ट्रांजिशन पे कैसे किया जाए, कौन से मुल्क से इनकी टेक्नोलॉजी प्राप्त हो, कौन से मुल्क को कितनी एफर्ट करनी चाहिए, ये सब जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, ये सब इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स इन्हीं बातों से जुड़े हैं।
अपने ऊर्जा उत्पादन के विभिन्न पहलुओं की चर्चा की कि फॉसिल जो फ्यूल है उसके किस तरह से ये कार्बन डाइऑक्साइड इफेक्ट जो ग्रीन हाउस इफेक्ट हो रहा है, क्लीन एनर्जी की आवश्यकता भी है और उसका उत्पादन भी किया जा रहा है। डॉक्टर आर गोपीचंद्रन जी, आप इस धारावाहिक के कर्ता धर्ता हैं और जो बहुत सारी धारावाहिकों का मार्गदर्शन आपने किया है, ये जो सतत विकास है और जो अभी बहुत सारी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर समस्याएं भी हो रही है और हमारा जो उद्देश्य है कि सतत विकास के लिए लोगों को जागरूक करना और उन्हें जानकारी देके उन्हें सशक्त बनाना, इसको लेकर के आप क्या देखते हैं कि हमारी जो अब तक की जो धारावाहिक है या आगे की जो आने वाली धारावाहिक है वो कितना कुछ और सिखाने वाला है?
नमस्कार, प्रणाम। दो मुद्दे पर मेरा जवाब मैं सबके सामने रखना चाह रहा हूँ। पहला है कि हम इस तरह का जो विज्ञान और प्रसार के बारे में हम जब इकट्ठा होके काम कर रहे हैं, मुझे बोलना मेरे तरफ से इतना बड़ा एक फर्ज बन जाता है कि ये संस्था का जो हेड है, निदेशक है, वो इसका कार्यकर्ता नहीं बन जाता है। ये बहुत ही अहम एक मुद्दा है कि सबको मालूम होना चाहिए कि इसका जो कारण है, हमारे साथ जो काम कर रहा है, इस धारावाहिक का हमारे साथ जो त्यागी साहब है, उनका सोच है। सो जितना भी क्रेडिट देना है, क्योंकि इस तरह का जो क्रेडिट है ना, जब विज्ञान के बारे में बात करता है, साइंटिफिक टेम्पर भी रहना चाहिए, उसका ह्यूमन वैल्यूज के साथ होना चाहिए। ह्यूमन वैल्यूज जब आता है कि जो बढ़िया काम किया उनको पहला रिकॉग्निशन देना है, तो इसका मतलब है हमारे साथ जो है हमारा कॉलीग, वो इसमें बहुत ही बढ़िया काम किया है जो त्यागी साहब है। इससे मैं दूसरा मुद्दे पर चले जाऊंगा। एक क्यों मैंने बताया, ये जो हमने सतत विकास के बारे में बोलते हैं, इक्विटी जस्टिस के बारे में बोलते हैं, ये equity and justice specially energy scenario में कैसे आएगा, इस पर मैंने सिर्फ एक मिनट का समय लूंगा। लगभग छह साल पहले एक विदेश से मैसेज आया क्लाइमेट चेंज के बारे में सब लोगों के साथ, हमारे सिटीजन के साथ, स्पेशली भारत में कैसे इसके बारे में बात करेंगे। वो लोग बोला कि किक द हैबिट, इस आदत को आप छोड़ दीजिए, ये मैसेज दीजिए करके आता। तो हमारे लोग पूछा उनको, यार हमारे लोग के पास हम जाके क्या बताएँगे, कौन सा कौन सा आदत है उसको छोड़ने का। ये लोग बोला है कि तीन चार कार हम नहीं रखेंगे। हमारे लोग पूछा कि आप मान लीजिए भारत में हम गांव-गांव में जाके उनको बताएँगे इस आदत को छोड़ दो, वो लोग बोलेंगे पहले हमारे पास उतना है ही नहीं। एनर्जी के बारे में जब बात करते हैं, स्पेशली इक्विटी एंड जस्टिस में, हमारा भारत का जो संबंधित जानकारी है उसका जो वैल्यू होगा उस तरह का मैसेज देना चाहिए। इसीलिए हमारे लोग, भारतीय लोग क्या बताए उनको, भाई हम इस मैसेज नहीं देंगे, हम बताएँगे किक द हैबिट छोड़ के पिक राइट। आपके सामने अगर तीन चार ऑप्शंस होंगे उससे आप क्या ऑप्शन चुनेंगे, और ऐसा ऑप्शन होना चाहिए कि हमारे गांव-गांव में, हमारे शहर में उस तरह का रेलेवेंस होना चाहिए। एनर्जी ऐसा है कि सिर्फ ऊर्जा का दृष्टि से नहीं देखना चाहिए इसको, उस एनर्जी यूज करने की वजह से कितना हमको और रिसोर्सेज को एक्सेस मिलता है, उस तरह का हम सोच के इस धारावाहिक का महत्वपूर्ण वो ही है कि भारत का जो संबंधित जानकारी है उसको किस तरह हम हमारे लोगों के पास पहुंचाएँगे।
जैसे कि हमारे अब तक के जो धारावाहिक का प्रसारण हुआ है वो ऊर्जा पर आधारित रहा है, चाहे ऊर्जा उत्पादन हो, ऊर्जा का जो की व्यवस्था हो, या ऊर्जा का जो जुडिशियस उपयोग है उसके लिए है कि किस तरह से उसको एक अपने स्वभाव में आदत में बदलें।
उपयोग है, हाँ।
गोपीचंद्रन जी ने एक बात की कि विदेशों में ये चर्चा हुई कि किक द हैबिट, कि क्या क्या आदतें हैं जिसके कारण जो ऊर्जा की अधिक खपत भी हो रही है और जलवायु पर भी दुष्प्रभाव पड़ रहा है, उसको छोड़ा जाए। डॉक्टर प्रदीप्तो घोष साहब, आप जो है जलवायु परिवर्तन और वन और पर्यावरण मंत्रालय में रहे हैं और बहुत उच्च पद पर आप सचिव के पद पर रहे हैं। अभी तक जलवायु परिवर्तन को लेकर जो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हो रहे थे, तो जब हम जलवायु परिवर्तन की बात करते हैं, जो कि ऊर्जा उत्पादन से प्रत्यक्ष रूप से जलवायु परिवर्तन का दुष्प्रभाव बढ़ रहा है, तो उसमें आप हमारे सुनने वालों को क्या विशेष बात कि क्या इसका सिनेरियो था, क्या इसका इतिहास था, अब जाके हमारे देश के लिए क्या फायदे की बात है?
भारत का ये दृष्टिकोण रहा है कि ये जो जितनी भी ये अग्रीमेंट्स होंगी वो जैसे गोपीचंद जी ने कहा इक्विटी एंड जस्टिस के आधार पर होगी। और ये जो विकसित देश हैं वो इस बात को मानने के तैयार नहीं थे। तो इसलिए जब भी ये निगोशिएशन होते थे तो ये जो इक्विटी एंड जस्टिस का जो मुद्दा है सामने रखता था। और ये विकसित देश जो है वो जाके कहते थे कि इक्विटी और जस्टिस की बात छोड़ो, तो ये बात हिंदुस्तान स्वीकार नहीं कर रहा था। अब जो है कि पेरिस एग्रीमेंट में फाइनली ऐसे अग्रीमेंट आए जो कि बैलेंस्ड है।
और जो डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनमें जो जो दायित्व रखे गए हैं उनमें बैलेंस है और दोनों तरफ़ से सहमति है कि, कि इस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं। अब जब ये पेरिस एग्रीमेंट लागू हो चुका है तो अमेरिका में इलेक्शन के बाद नए उनके राष्ट्रपति आए हैं तो नए जो राष्ट्रपति हैं उनकी विचारधारा कुछ और है तो उन्होंने कहा कि हम तो पेरिस एग्रीमेंट से सहमत नहीं है, हम तो उससे वापस हटेंगे। लेकिन हिंदुस्तान ने कभी नहीं कहा कि हम पीछे हटेंगे। और हिंदुस्तान ने कभी इनकार नहीं किया साइन करने से। और हालाँकि UN framework convention on climate change था, और वो हिंदुस्तान ने साइन किया, क्योटो प्रोटोकॉल था वो हिंदुस्तान ने साइन किया, फिर ये डरबन प्लान ऑफ़ एक्शन था वो हिंदुस्तान ने साइन किया, पेरिस एग्रीमेंट वो भी हिंदुस्तान ने साइन किया।
डॉक्टर साहब, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ कि जैसे कि इक्विटी और जस्टिस की बात करी, लेकिन जो भी जो नई टेक्नोलॉजिकल ऑप्शंस की हम जब बात करते हैं तो वो सारी टेक्नोलॉजी तो हम देखते हैं कि जो विकसित देश हैं ऑलमोस्ट उन्हीं के पास हैं। और इस समझौते के तहत, पेरिस जो समझौता है, इसमें भारत को क्या एडवांटेज मिलेगी? क्या हमें कम कीमत पर या कहें कि अगर हम एक एनवायरनमेंट एक बड़ा मुद्दा है जिससे कि सभी जुड़े हुए हैं, तो क्या हमें हमारे इस पेरिस एग्रीमेंट में हमको क्या फ़ायदा होने वाला है जब हम ये इक्विटेबल और जस्टिस की बात करते हैं, और जहाँ तक जो मुद्दा है वो universal access to modern energy की बात है।
जो पेरिस एग्रीमेंट के अंतर्गत जो भी कमिटमेंट्स हैं जो हिंदुस्तान ने स्वयं अपनाया है वो ये है कि हम क्लीन एनर्जी 40 प्रतिशत कैपेसिटी तक हम 2020 तक मतलब हम ये मतलब लागू करेंगे। लेकिन एक शर्त इस पे है कि इसके लिए टेक्नोलॉजी और पूंजी जो हमारे पास नहीं है वो विकसित देशों से आएगा।
हम्म हम्म। पर क्या वो देंगे? क्योंकि बात वही आती है कि हमें फिर अपनी जो हमारा जो कन्वेंशनल एनर्जी कंजम्पशन पैटर्न है, हम फिर उसी पर आ जाएँगे।
हाँ, ऐसे है कि टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से प्रगति कर रही है, तो उम्मीद है कि कुछ सालों में जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वो बिल्कुल वो कॉम्पिटिटिव हो जाएँगे। तो फिर ये जो टेक्नोलॉजी और पूंजी, ये उम्मीद है कि पूरे मात्रा तक भी ना आए, लेकिन मतलब काफी मात्रा तक एटलीस्ट इन्वेस्टमेंट बेसिस पे आनी चाहिए। और ये हिंदुस्तान का शर्त है कि अपने बल से जितना कर सकेंगे वो हम करेंगे, लेकिन उसके आगे का अगर करना है, अगर हमारे जो गोल्स हैं वो गोल्स इस शर्त पे हमने सामने रखी है ताकि ये पूंजी और टेक्नोलॉजी प्राप्त हो। और भारत ने एक और संस्थान स्थापित की है, सोलर अलायंस, उसके अंतर्गत जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज हैं वो इनके सदस्य हैं। तो इनका जो अप्रोच है कि जितनी भी टारगेट्स हैं डेवलपिंग कंट्रीज के वो इकट्ठा करके फिर ये इंटरनेशनल बिड्स लगाएँगे कि हम, हमें आप टेक्नोलॉजी सबसे कम रकम पर आप दीजिए। और इस तरीके से जैसे हिंदुस्तान में एलईडी बल्ब्स का दाम जैसे कम हो गया तो उम्मीद है कि ये टेक्नोलॉजी, क्योंकि हम स्केल देंगे सारे सारे देशों का मतलब ये एग्रीगेशन, डिमांड एग्रीगेशन करके स्केल देंगे, तो इससे उम्मीद है कि ये क्लीन एनर्जी की टेक्नोलॉजी है उनके भी कीमत काफी जल्दी सुधर जाएगी।
डॉक्टर आर गोपीचंद सर, आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में कि हमारा जो अभी तक का जो तजुर्बा रहा है, क्योंकि ये एक एनर्जी को लेके नहीं और भी ऐसे मुद्दे हैं जहां तक टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की जब बात होती है तो जिनके पास जो टेक्नोलॉजी है वो जिनके पास नहीं है उनको देना नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि एक कॉम्पिटिटिव रेट पे, मार्केट रेट पे उनसे वो खरीदी जाए।
एक्चुअली घोष साहब हमारे साथ शायद अग्री करेंगे। साहब, ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का अगर आप देखेंगे ना, उसमें इंडिया ने जब उस पर साइन करने के लिए तैयार हुआ था, इंडिया के अंदर तीन गाइडिंग प्रिंसिपल्स अडॉप्ट किए थे साहब।
हम्म हम्म।
इंडिया ने बोला कि हमने जो भी करेंगे it should be with minimal economic dislocation. दूसरा बोला कि it should be with minimal obsolescence cost. And तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट बोला कि मैक्सिमाइज इंडिजिनस प्रोडक्शन। तीनों का आप अगर देखेंगे इसका मतलब क्या है कि हमने लोकली अडेप्टेड टूल्स टेक्निक्स को बहुत बढ़ा के ले जाना चाहिए। विदेश से आएगा it's okay, but then हम क्या कर रहे हैं उसके लिए, हमारे खुद का। इसीलिए बोलते हैं आजकल सिर्फ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट नहीं बोलते हैं, इसको आज बोलते हैं H I D, human and institutional development. हमारे लोगों को इस टेक्निक्स के बारे में हम जानकारी कितना दे सकते हैं उसके मुताबिक ट्रेनिंग आप करिए। अगर ऑल्टरनेटिव सिस्टम्स है उसको हम आगे कैसे बढ़ा के ले जाएंगे, इसके लिए सोच हम खुद हमारे देश के अंदर भी कर सकते हैं ना, वहां से आना चाहिए, जिसके लिए जिसके लिए भारत ने बहुत प्रयत्न करके रखा।
वहीं से आनी चाहिए, आना वहीं से ही आनी चाहिए। हाँ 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
उस पर घोष साहब अगेन अग्री करेंगे कि बहुत ही कम्युनिटी लेवल इनिशिएटिव्स है एनर्जी पर, लोकली अडेप्टेड एनर्जी सिस्टम्स है।
हम्म हम्म
तो इस तरह का एक प्रश्न का अगर जवाब देना है उसको होलिस्टिक आंसर देखना चाहिए। उसके लिए रेगुलेशंस है या नहीं, मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स है या नहीं, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म्स क्या है, ये सब देख के फाइनली इससे सबसे बढ़िया चीज क्या है, इंडिया का जो पॉलिसी मेकर्स है ना उनका एक बहुत ही बढ़िया सोच है, जो भी करेंगे उसको फेज मैनर में करिए, अचानक इंट्रोड्यूस मत करिए, ओके ना, फेज्ड मैनर में जिसके हमारे भारतीय लोगों का कैपेसिटीज भी बिल्ड करिए।
हम्म हम्म हम्म
बाहर से लेना एक तरीका है, अंदर से भी हम तैयारी को बढ़ाना दूसरा तरीका।
तो जो हमारे प्राकृतिक संसाधन हैं, जो भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, खासकर अगर हम पानी की बात करें या हवा की बात करें, क्योंकि हमारे जो कुछ ट्रेडिशनल सिस्टम रहे हैं एनर्जी को लेके, जिसमें कि एक वाटर मिल है, घराट जिसे कहते हैं, जो कि उत्तरांचल में, लेकिन लोगों ने उसको छोड़ दिया क्योंकि बिजली आ गई तो वो काम मुझसे होने लगे। ये जो इंडिजिनस जो टेक्नोलॉजी थी हमारी, जो कि बहुत ही अप्रोप्रिएट है उस हिसाब से, जो कि पोल्यूशन फ्री है। आपको क्या लगता है कि क्या हम आज की जो हमारी डिमांड है वो उस कन्वेंशनल मेथड से पूरी हो पाएगी या हमें दोनों को सप्लीमेंट करना पड़ेगा?
दरअसल ऐसे है कि जो ट्रेडिशनल जो मेथड्स थी वो हवा, सूर्य और पानी इस पे आधारित थी। जो क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजीज हैं वो भी इन रिसोर्सेज पर आधारित है। लेकिन ये है कि ये टेक्नोलॉजी जिससे कि उत्पादन किया जाए एनर्जी को, ये टेक्नोलॉजी में फर्क है और ये हमें विकास के लिए जितनी मात्रा में और जिस तरीके का ऊर्जा की जरूरत है वो तो ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी से प्राप्त नहीं होगा। तो हमें नई टेक्नोलॉजीज लानी पड़ेगी, लेकिन नई टेक्नोलॉजीज वो ही प्राकृतिक रिसोर्सेज से मतलब उत्पादन होगी जो ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी जिस पर आधारित थे।
इस पर और एक दृष्टिकोण भी है, हम जितना भी चाहिए प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन उसका कंजम्पशन का भी देखना पड़ेगा ना, consumption style. Therefore production and consumption जोड़ के देखना पड़ेगा।
जी, जी।
एंड फाइनली इस पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है, इसको एनर्जी मिक्स बोलते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही मुद्दा पर हम चलेंगे।
हम्म, हम्म।
एनर्जी मिक्स को देख के प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन का हार्मोनाइज करना पड़ेगा। वो करेंगे, लोकली अडेप्टेड सॉल्यूशंस मिलेगा।
आपने बहुत अच्छी बात कही है कि जो ऊर्जा का उत्पादन है, जो उसका उपयोग किया जा रहा है, इसके बीच में भी एक सामंजस्य बनाना पड़ेगा। ऊर्जा की आवश्यकता दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है, खास करके विद्युत ऊर्जा की। अब घरों में चालित जितने उपकरण हैं, न केवल एसी और फ्रिज, बल्कि आजकल मिक्सी भी चलता है, उसका माइक्रोवेव ओवन भी चलता है। ये सारे जो ऊर्जा उपकरण हैं वो विद्युत ऊर्जा की मांग करते हैं। विद्युत ऊर्जा के उत्पादन में कहीं न कहीं प्राकृतिक संसाधनों का दोहन हो रहा है और उससे फिर जलवायु परिवर्तन अप्रत्यक्ष रूप से उत्पन्न हो रहा है। अब हम कुछ अपने श्रोताओं के पत्र शामिल करते हैं। बहुत सारे श्रोताओं ने हमें पत्र भेजा है, हमें ईमेल भी भेजा है। सबको तो हम शामिल नहीं कर पाएँगे। अंत में जब हम इन लोगों के लिए पुरस्कार की घोषणा करेंगे कि किनका किनका चुनाव हुआ है, कुछ पत्र हम शामिल करना चाहेंगे। एक हमें भेजा है, ये है बालेंद्र कुमार राजपूत और समस्त अरोरा निवासी, ये जिला हमीरपुर से भेजे हैं इन्होंने। और इन्होंने लिखा है कि हम आपके नियमित श्रोता हैं, कार्यक्रम बहुत अच्छा लगता है, अतः कार्यक्रम को बहुत ध्यान से सुनते हैं और कार्यक्रम बेहद लाजवाब एवं रोचक व ज्ञानवर्धक लगता है। इस कार्यक्रम की जितनी प्रशंसा की जाए कम है, कृपया हमारे पत्र को जरूर शामिल करें। तो ठीक है, हमने आपका पत्र शामिल किया है।
हम्म, हम्म।
इसके अलावा इन्होंने हमारे कड़ियों में पूछे गए प्रश्नों का जवाब दिया है जो बिल्कुल सही है।
भी दिया है। और झा साहब, ये इसी संस्था से, क्योंकि ये एक श्रोताओं का एक समूह है ये हमीरपुर से ही, इन्होंने एक उस एक और पत्र इनका आया हुआ है और उसमें एक छोटी सी कविता भी लिखी है, कहो तो मैं सुना दूँ पढ़कर।
अच्छा, हाँ हाँ, जरूर जरूर।
<laughs> ये पर्यावरण से जुड़ी हुई है।
पर्यावरण से जुड़ी हुई कविताएँ कम मिलती हैं हमें।
हाँ हाँ, इन्होंने कहा है, चमकीले पीले रंगों से अब डूब रही होगी धरती, खेतों खेतों फूली होगी सरसों, हंसती होगी धरती। पंचमी आज ढलते जाड़ों की इस दोपहरी में जंगल में नहा ओढ़नी पीली सुखा रही होगी धरती। तो ये मुझे लगता है कि एक अच्छा प्रयास है इस श्रोता समूह का।
हाँ जी, बहुत अच्छी कविता इन्होंने की है। पर्यावरण के सुधार के लिए अगर लोग इस तरह से सोचें और उसका पालन करें। इसके अलावा एक पत्र हमें मिला है, ये है मोहन मेघवाल, इनकी उम्र 25 साल है, ये एमए समाज शास्त्र के छात्र हैं। गाँव बावली, जिला सिरोही, राजस्थान से पत्र लिखा है और उन्होंने अब छठी कड़ी का जवाब सही सही दिया है और साथ ही उन्होंने लिखा है कि नमस्कार, मैं विज्ञान धारावाहिक चलती रहे ज़िंदगी हर रविवार को सुबह नौ बज के दस मिनट पर सुनता हूँ। अभी तक मैंने सभी कड़ियाँ सुनी है, हर कड़ी में उपयोगी जानकारी होती है। इस बार प्रकृति और पर्यावरण के बारे में जानकारी बहुत उपयोगी थी।
एक और पत्र है, ये दिव्या तिवारी हैं, ये बीसीए की छात्रा है। ये लिखती हैं कि आज के मॉडर्न टाइम में मनुष्य ने प्रगति तो बहुत की है, लेकिन अपने लिए परेशानियाँ भी बहुत बढ़ा ली हैं। आज मानव का पूरा जीवन मशीनों पर केंद्रित हो गया है। यह कहना गलत ना होगा कि आज हम सभी अपनी प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं और प्राकृतिक संसाधनों का दोहन भी कर रहे हैं, जिससे हमारे पर्यावरण में जहर घुल रहा है। समय से हमें जगाने, चेताने और प्रकृति को बचाने के लिए इस धारावाहिक के माध्यम से आप सभी को पुनः धन्यवाद।
चलिए, आपका भी धन्यवाद कि आप ध्यान से सुनते हैं और हमें पत्र लिखते हैं, जिससे हम लोगों का उत्साहवर्धन होता है। ये एक और पत्र आया है, गुड़िया चतुर्वेदी, राम सखी, आरती, पूजा, किरण राजपूत, ग्राम अरोरा से लिखा है इन्होंने, जिला हमीरपुर और उत्तर प्रदेश से ही हैं ये। इन्होंने लिखा है कि हमारी तरफ़ से आपको प्यार भरा नमस्कार, साथ ही नव दुर्गा पर्व की अग्रिम शुभकामनाएँ। आप सबको भी नवरात्रि की और दुर्गा आने वाली दुर्गा पूजा की हार्दिक शुभकामना। चलती रहे ज़िंदगी कार्यक्रम वास्तविक रूप से युवाओं को जगाना है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक हों और अपने कर्तव्यों को समझें ताकि हम और आने वाली पीढ़ी सुरक्षित रहें। यदि हम प्रकृति का ठीक इसी तरह दोहन करते रहे तो वह दिन दूर नहीं जब हम स्वयं को और इस खूबसूरत दुनिया को बचा नहीं पाएँगे। हम लगातार पतन की ओर बढ़ रहे हैं।
इतना बढ़िया सब सुन के हमको लग रहा है कि सामान्य व्यक्ति में भी इतना सोच है।
प्रत्येक
ये बहुत ही बढ़िया इस तरह का जो हमको सीखने को मिलता है जिसकी वजह से हम बहुत गर्व से बोल सकते हैं कि भारतीय जो सामान्य व्यक्ति है ऐसा नहीं है कि उनको कुछ पता नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म
बहुत कितना बढ़िया सोच समझ कर लिख रहे हैं लोग।
बिल्कुल बिल्कुल।
खास तौर से ये जो कविता जिन्होंने लिखा है इस पर तो मुझे काफ़ी गर्व हुआ है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे काफ़ी आनंद आया ये कविता सुन के।
हाँ हाँ।
और एक और इसमें जो बात देखने को मिलती है कि जितने भी हमारे श्रोता हैं, ये ज़्यादातर हमारे ग्रामीण इलाकों से आए हुए पत्र हैं। हालाँकि दिल्ली से भी कुछ पत्र हैं और इनमें से ज़्यादातर जो हमारे युवा वर्ग के लोग हैं, वो कोई विज्ञान के छात्र नहीं है। एक सबसे अच्छी बात जो ये है कि और उसके बावजूद वो एक वैज्ञानिक चेतना की भावना उनमें है और वो रखते हैं और अपने आसपास, अपने वातावरण को एक बहुत ही वैज्ञानिक नज़रिए से देखते हैं।
देखते हैं और हमें उम्मीद है कि वो इस तरह से अन्य लोगों को भी प्रेरित करते होंगे, न केवल पर्यावरण के प्रति बल्कि आजकल जो हमारे देश में एक बहुत बड़ी मुहिम चल रही है स्वास्थ्य और सफ़ाई को लेकर के, उसमें ज़रूर वो अपने परिवार में, अपने समाज में और अपने शहर में योगदान दे रहे होंगे।
प्रेरित करते रहेंगे, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
पत्र हमारे पास बहुत है, हम इन पत्रों को आगे भी शामिल करेंगे अपनी अगली कड़ियों में।
बिल्कुल। मैं एक एक और सूचना देना चाहूँगा कि हमें कुछ पत्र ईमेल के ज़रिए भी मिले हैं, क्योंकि हम कार्यक्रम के अंत में अपना ईमेल का जो पता है वो बताते हैं।
जी।
और यहाँ पर काफ़ी श्रोता हैं, मैं देख रहा हूँ कि कुछ हिमाचल से हैं, कुछ दिल्ली से हैं, कुछ बिहार से हैं, कुछ उत्तर प्रदेश, राजस्थान से हैं और तेलंगाना से भी हैं। लेकिन इसमें कई मेल में उनका पूरा जो एड्रेस नहीं है। तो मेरी सभी हमारे श्रोताओं से गुजारिश है कि जब आप ईमेल के ज़रिए अपना जवाब भेजते हैं तो अपना पूरा पता, डाक का पता उसमें ज़रूर लिखिए, क्योंकि अगर आपका पत्र या कहीं कि आप आप जो लकी ड्रॉ में चुने जाते हैं तो जो आपको पुरस्कार की जो हम भेजेंगे उसके लिए आपका डाक का, का जो पता है वो हमारे पास होना ज़रूरी है। तो आप मेल में अपना डाक का पता अवश्य लिखें।
एक और अनुरोध हम अपने सुनने वालों से करेंगे कि कई हमारे बहुत श्रोता हैं जो रजिस्टर्ड डाक से भेजते हैं, बड़े बड़े लिफाफों में भेजते हैं और बहुत सारे पेजों में भेजते हैं, उसकी ज़रूरत नहीं है। हमें एक पोस्ट कार्ड में या एक अंतर्देशी में भेजें, आप जो भी कहना चाहते हैं संक्षेप में कहें और अपना जवाब लिखें, क्योंकि बहुत सारे पत्र हमारे पास आ रहे हैं। कई श्रोता हर कड़ियों का जवाब दे रहे हैं, उनको हम लक्की ड्रॉ में रखेंगे।
हम्म हम्म।
उन श्रोताओं को हम हर कड़ी में तो उनके पत्र शामिल नहीं कर पाएँगे ताकि अन्य श्रोताओं का भी पत्र शामिल हो पाए हर बार के प्रोग्राम में, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि लक्की ड्रॉ में वो सब शामिल हो जाए।
शामिल हों।
Doctor Pradipto Ghosh ji, doctor R Gopichandran ji और डॉक्टर वीरेंद्र कुमार त्यागी जी, आप सबका इस इंटरैक्टिव कार्यक्रम में भाग लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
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 चलती रहे ज़िंदगी। अभी आप आकाशवाणी और विज्ञान प्रसार के संयुक्त प्रयास से तैयार प्राकृतिक आपदाओं की समझ और प्रबंधन पर आधारित विज्ञान धारावाहिक चलती रहे ज़िंदगी की सोलहवीं कड़ी श्रोताओं के पत्रों पर आधारित सुन रहे थे। विशेषज्ञ doctor Pradipto Ghosh, distinguished fellow TERI और पूर्व सचिव पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, भारत सरकार, डॉक्टर आर गोपीचंद्रन, निदेशक विज्ञान प्रसार, डॉक्टर बीरेंद्र कुमार त्यागी, वैज्ञानिक विज्ञान प्रसार और संचालनकर्ता दिलीप कुमार झा। आप पत्र और ईमेल द्वारा हमसे प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारा पता नोट करें, विज्ञान धारावाहिक चलती रही ज़िंदगी द्वारा केंद्र निदेशक, कमरा नंबर 615, नव प्रसारण भवन, आकाशवाणी, संसद मार्ग, नई दिल्ली एक एक शून्य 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 एक। हमारी ईमेल आईडी है radio at Vigyan Prasar dot G O V dot in. श्रोताओं, हमें इंतजार रहेगा आपके पत्रों का। पूरा नाम, पता, आयु, व्यवसाय, यदि विज्ञान क्लब से जुड़े हैं तो कुल सदस्यों की संख्या लिखना न भूलें। हाँ, अगर आपके मन में कोई प्रश्न या जिज्ञासा हो तो वो भी लिख भेजिएगा। धारावाहिक चलती रहे ज़िंदगी की अगली कड़ी इसी दिन और इसी समय लेकर अगले सप्ताह हम फिर उपस्थित होंगे। नमस्कार।
सतत विकास की कहानी कहे जिंदगी, एक सतत विकास की कहानी कहे जिंदगी, सिर्फ चले ही नहीं चलती भी रहे जिंदगी, सिर्फ चले ही नहीं प्रगति पथ पर चले जिंदगी। एक सतत विकास की कहानी कहे जिंदगी। प्रकृति के संसाधनों का ध्यान हमेशा रहे, ये ना हो कि पीढ़ियों के पास कुछ नहीं बचे। कल हमारे कर्म का दुख दर्द सहे जिंदगी, सिर्फ चले ही नहीं चलती भी रहे जिंदगी, सिर्फ चले ही नहीं प्रगति पथ पर चले जिंदगी।